और बसंतोत्सव 2024 में हम देख रहे हैं कि जो जिस तरीके से बहुत सारे स्टॉल यहाँ पर लगे हुए हैं और एक बहुत ही प्रसिद्ध विश्वविद्यालय गोविंद बल्लभ पंत कृषि एवं प्रौद्योगिकी विश्वविद्यालय पंतनगर यूनिवर्सिटी के नाम से जो जाना जाता है, वहाँ पर उनका भी स्टॉल यहाँ पर लगा हुआ है और संबंधित अधिकारियों से जानते हैं कि सर आपका स्वागत है, अपना नाम?
धन्यवाद। मैं doctor V K Rao, professor horticulture अध्यक्ष उद्यान विभाग। यहाँ पे जो हम पंतनगर की बात करते हैं तो पंतनगर का प्रमुख कार्य शिक्षा, शोध और एक्सटेंशन मतलब प्रसार, ये तीन मुख्य काम होते हैं। आज जो हम इस बसंतोत्सव में आए हुए हैं, इसमें प्रमुख रूप से जो हम अपने शोध करते हैं सब्जी के क्षेत्र में, फूलों के क्षेत्र में और जो हमारे मशरूम है उसमें जो हमारी प्रौद्योगिकी हमने डेवलप करी है या प्रजातियां जो डेवलप करी हैं उनका प्रदर्शन किए हैं और इसको किसानों के प्रति जो है इसके इसकी रुचि बढ़े, इसके प्रोत्साहन के लिए हम यहाँ स्टॉल लगाए हुए हैं।
बिल्कुल। और सर आप क्योंकि उत्तरांचल जो गोविंद वल्लभ पंत कृषि यूनिवर्सिटी है, टेक्निकल एजुकेशन आप स्टूडेंट्स को देते हैं, तो युवाओं के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़रूरी हो जाता है कि इन उत्पादों के बारे में युवा ज़रूर जाने और पढ़े और समझे।
हाँ सर, अगर आज देखें तो रोज़गार की कमी नहीं है, बस ये है कि जो हमारे युवा हैं उनको एक उनको दिशा देने की बात है। अगर उनको अच्छा इस क्षेत्र में जो कोई कार्य ऐसा नहीं होता छोटा या बड़ा होता है, लेकिन उसमें उनकी रुचि को बढ़ाने के लिए आवश्यक है कि उनको एक दिशा निर्देश दिया जाए जो उससे जिससे उनकी आमदनी बढ़े। ये मुख्य उद्देश्य है इसका।
हाँ सर, मैं आपसे ज़रूर हाँ, क्योंकि संबंधित हमारे अधिकारी यहाँ पर मौजूद हैं। आ, सर मैं आपसे भी जानना चाहूँगा क्योंकि आप पंतनगर यूनिवर्सिटी से ताल्लुक़ रखते हैं, आ, जिस तरीके से टेक्नोलॉजी यहाँ पर पढ़ाई जाती है कि किस तरीके से उत्पाद लिए जाएं, रिसर्च का बहुत बड़ा रोल हो जाता है, तो युवाओं के पॉइंट ऑफ व्यू से इन उत्पादों को किस तरीके से बेहतर किया जाए और जिसमें अनुसंधान और रिसर्च के बारे में कुछ बताएं।
देखिए, जहाँ तक पंतनगर यूनिवर्सिटी का बात है, पंतनगर यूनिवर्सिटी हमेशा ऐसे अपने बीज विद्यार्थी और अपने इम्प्लीमेंट्स के लिए जानी जाती रही है। और जो हमारे स्टूडेंट्स आ रहे हैं या जो किसानों को पंतनगर ट्रेन कर रही है या किसानों के लिए जो टेक्नोलॉजी जा रही है हमारे उत्तराखंड किसानों को, उनको इस टेक्नोलॉजी को अपना के और किस तरह से अपनी आर्थिकी को बढ़ाते हुए राज्य के विकास में सहयोग देना। जैसे कि तरह तरह की चीज़ें हैं, जैसे कि हम बीज उत्पादन करते हैं। आप यहाँ हमारे स्टॉल पे देखेंगे कि हमारी हल्दी की एक पंत पिता प्रजाति है और ये उत्तराखंड के लिए बड़ी पोटेंशियल प्रजाति है। इसकी आप गांठें देखिए काफ़ी अच्छी हैं। साथ ही साथ यहाँ पे आज उत्तराखंड में पॉली हाउस का काफ़ी ज़्यादा पॉली हाउस बढ़ गए हैं और उन पॉली हाउस में किस तरह से हमें खेती करनी है, यहाँ पे शिमला मिर्च तीन तीन चार चार सौ ग्राम की रंगीन शिमला मिर्च हमारे किसान भाई उगा के एक अच्छे दाम अर्जित कर सकते हैं। साथ साथ चेरी टमाटो की खेती कर सकते हैं। बहुत सारी फूलों की प्रजातियाँ यहाँ पे लगी हैं जिनको भी किसान भाई देख के अपना सकते हैं और अपनी आर्थिकी को बढ़ा बढ़ा सकते हैं।
और आपने बहुत इंपॉर्टेंट बात कही, आपने हल्दी की बात कही है, गांठों वाली हल्दी की बात की है, तो आजकल हल्दी की जब हम बात करते हैं तो करक्यूमिन लेवल की बहुत बात होती है, इसके बारे में कुछ बताएँ।
देखिए, हल्दी में जो पीलापन है वो करक्यूमिन के कारण ही आता है और आजकल करक्यूमिन को हल्दी से निकाल के एक्सपोर्ट भी किया जा रहा है। ये एक पावरफुल एंटीऑक्सीडेंट एंटीबायोटिक प्रॉपर्टी है। तो जो ये हमारी पंतनगर की जो प्रजाति है इसका करक्यूमिन लेवल पाँच के आसपास है और पाँच के आसपास करक्यूमिन लेवल काफ़ी अच्छा माना जाता है। कुछ और प्रजातियाँ हैं जिसमें थोड़ा ज़्यादा है लेकिन उनके उत्पादन उस हिसाब से कम हो जाता है।
बिल्कुल, तो निश्चित तौर पर बेहद शानदार स्टॉल यहाँ पर गोविंद बल्लभ पंत यूनिवर्सिटी का, और युवाओं के पॉइंट ऑफ व्यू से ये बहुत महत्वपूर्ण स्टॉल है। बहुत बहुत धन्यवाद सर आपका हमसे बात करने के लिए।
धन्यवाद, धन्यवाद।
और पंतनगर यूनिवर्सिटी के स्टॉल पर इस वक्त हम खड़े हुए हैं। सर, मैं देख पा रहा हूँ कि रंग बिरंगे यहाँ पर सब्जियाँ जो हैं वो हैं, और एक लेमन की तरफ से सवाल पूछूँगा कि बाजार में जब हम इस तरह की रंग बिरंगी सब्जियाँ देखते हैं तो हमारे दिमाग में आता है कि नहीं भैया जरूर केमिकल मिला होगा और ये आर्टिफिशियल कलर्स हैं, इसके बारे में कुछ बताएँ।
जी धन्यवाद। मैं डॉक्टर भूपेश चंद कबड़वाल, कृषि महाविद्यालय के जैव नियंत्रण प्रयोगशाला में हम लोग निरंतर अनुसंधान कर रहे हैं कि जैविक खेती में कौन सी ऐसी पद्धतियों का विकास करा जाए जो बिना रासायनिक दवाओं के हम लोग रोगों का नियंत्रण कर सकें। उसी क्रम में हम लोगों ने उत्तराखंड के पर्वतीय क्षेत्रों से और मैदानी क्षेत्रों से बहुत सारे मृदा के सैंपल कलेक्ट करके उस समय ऐसे मित्र फफूंद और जो जीवाणु हैं उनको जो है आश्रित किया है और उनका संकलन करके अपनी लैब में मैं आपको दिखाना चाहता हूँ। इसमें एक पद्धति है, पूरी प्रक्रिया को करके हमने उनको आइडेंटिफाई किया है कि ऐसे कौन से फफूंद और जीवाणु हैं जो किसानों के लिए महत्वपूर्ण हैं और रोगों का नियंत्रण करके जो आप ये ऐसी लहलाती हुई रंगीन फसलें देख रही हैं ये पैदा कर सकें। क्योंकि फसल पैदा करना तो आसान है लेकिन गुणवत्ता युक्त फसल पैदा करना बहुत मुश्किल है। आजकल के समय में जहां लोग जो है लगातार अंधाधुंध खेती करना चाहते हैं और रात को फसल लगाई, लौकी में आपने सुना होगा पौधा लगाया, फल में इंजेक्शन लगाया और सुबह बाजार में बेच के आ गए। तो उस उस कंपटीशन में ये बहुत महत्वपूर्ण है कि हम किस तरीके से गुणवत्ता युक्त उत्पाद पैदा करें। तो उसी दिशा में हम लोग कार्य कर रहे हैं और जैविक खेती एक पद्धति है, वो कोई ऐसा रासायनिक प्रक्रिया की तरह नहीं कि ओवरनाइट आपको रिजल्ट मिल जाएंगे उसमें, वो एक पूरी प्रक्रिया है। उसी प्रक्रिया में रोग नियंत्रण एक बहुत ही महत्वपूर्ण कारक है। तो रोग नियंत्रण हेतु हमने अपनी जैव नियंत्रण प्रयोगशाला में अनुसंधान के कर, निरंतर अनुसंधान के बाद दो ऐसे फफूंद और जीवाणु का जो है संरक्षण किया है और उसका बृहद स्तर पर उत्पादन कर रहे हैं, जिसमें एक है पंत बायो कंट्रोल एजेंट एक, जो कि एक फफूंद है जिसका नाम है ट्राइकोडर्मा हर्जियानम। ये जो हम जैसा कि जानते हैं 80 प्रतिशत जो पौधों के रोग होते हैं वो मृदा जनित और बीज जनित होते हैं। तो उसमें ये एक महत्वपूर्ण अवयव है, इसको आप जैविक फफूंदनाशक कह सकते हैं, जो कि ट्राइकोडर्मा है। इससे अगर आप बीज शोधित कर लें और मृदा शोधित कर लें तो 80 प्रतिशत बीमारियों को जो है आप अपनी फसलों में आने से रोक सकते हैं। यहाँ पे मैंने एक महत्वपूर्ण बात कही कि आने से रोकना, हम जो है प्रिवेंशन की बात करते हैं, ना कि क्योर की बात करते हैं। हम ये चाहते हैं कि हम ऐसी पद्धतियाँ अपनाएँ जिससे कि खेती में जो है जो हमारे रोग कारक हैं वो कम से कम, हम समाप्त उन्मूलन की बात नहीं करते हैं, उनके उनके जो स्तर को है वो कम से कम रखने की बात करते हैं। और हम किसी का जो है नाश करने की बात नहीं करते हैं, उसका मैनेजमेंट करने की बात करते हैं। यही जो है जैविक खेती का मूल मंत्र है। उसमें यह है कि हर, चाहे वो कीट हो चाहे बीमारी हो, उसके जो जनसंख्या है उसको नियंत्रण में रखा जाए, क्योंकि हमें हर चीज़ की आवश्यकता है। अगर जो संतुलन है, जो इकोलॉजी का पूरा हमारा संतुलन है, अगर वो बिगड़ जाएगा, किसी चीज़ की जनसंख्या बहुत ज़्यादा हो जाएगी और किसी कम हो जाएगी, तो वो अपने आप में एक तरीके से रोग कारक हो जाएगा। तो यही बात हम किसानों को लगातार समझा रहे हैं। दूसरा जो हमने जो जीवाणु, उसका नाम हमने रखा है पंत बायो कंट्रोल एजेंट दो, ये सुडोमोनास फ्लोरिसेंस है इसका नाम। ये एक जीवाणु है और जीवाणु जो है ये न केवल पौधों की सुरक्षा करता है रोगों से, बल्कि उसके बढ़वार में भी, उसके वृद्धि में भी और संपूर्ण विकास में पौधे के सहायक है। इससे जो है हमारा जो उत्पाद है वो गुणवत्ता युक्त होता है। गुणवत्ता युक्त मतलब जो उत्पाद हमारे शरीर को हृष्ट पुष्ट बनाता है, इस तरीके का उत्पाद है, जिसमें कि आप ये रंगीन फसलें सारी सब्जियां देख रहे हैं। सब्जियां एक एक ऐसी फसल है जिसमें ज़्यादा से ज़्यादा रसायन का प्रयोग किया जाता है, क्योंकि हम लोग उत्तराखंड में ज़मीन बहुत छोटी है किसानों के पास और उनके आय के साधन कम हैं, तो किसान जो है लगातार एक ही फसल पे एक ही प्रजाति की जो है फसलें ले रहा है, तो वो क्या है बीमारियां और कीट उसके जो है लगातार उसमें उनको जो है पोषण मिल रहा है, तो वो उसमें हमेशा बने रहते हैं। तो बहुत ज़रूरी है कि फसल में फसल चक्र अपनाया जाए, मृदा को शोधित किया जाए, मृदा में जो है कार्बनिक पदार्थ की मात्रा को ज़्यादा रखा जाए, और जब भी हम कोई बीज को बोएं तो एक तो बहुत ज़रूरी है कि स्वस्थ बीज बोएं और दूसरा उसको हमेशा जैव अभिकर्ता से शोधित करें। यही बात मुझे कहनी थी। और ये जैव अभिकर्ता जो है हमारे पादप रोग विज्ञान की जैव नियंत्रण प्रयोगशाला में किसानों को प्रदर्शन हेतु मुफ्त दिया जा रहा है और ज़्यादा संख्या में चाहिए तो इसकी कीमत जो है हमने सौ रुपया प्रति किलो रखी है। और बाज़ार में भी बहुत सारी कंपनियां हैं जो बना रही हैं, लेकिन कुछ कंपनियां तो बहुत अच्छा कर रही हैं, लेकिन इसकी गुणवत्ता बनाए रखना बहुत ज़रूरी है। अब बिना गुणवत्ता बनाए रखे जो है इसका जो हम उद्देश्य हैं और जो इसका लाभ प्राप्त करना चाहते हैं वो हमेशा संदेहास्पद रहता है।
बिल्कुल, तो क्वालिटी बना के रखनी बेहद ज़रूरी है और जैसा आपने कहा कि prevention is better than cure और विनाश नहीं जबकि मैनेजमेंट आपको करना है फसलों का। बहुत बहुत धन्यवाद हमसे बात करने के लिए।
नमस्कार।